हेलो मैं आर्मीज, कैसे हो आप सभी? आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है स्टेट के number one platform UP board high school पे। बेटा आप लोग का Board Exam करीब आ रहा है, जैसा कि आपको पता भी है कि 27 फरवरी को आपका मैथ्स का पेपर है। तो इसी सब चीज को देखते हुए मैं नितेश आज आप लोग के लिए पांच Important Topics को लेकर आया हूं। अगर आपने ये पांच Important Topics को देख लिया तो Board Exam में इसमें से 100% क्वेश्चन आता ही आता है, जो कि आप बना ले जाओगे। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा। तो बेटा जी सबसे पहला टॉपिक आपके सामने है द्विघात बहुपद। बहुत ही कॉमन चैप्टर है और एग्जाम में इससे क्वेश्चन बनते ही हैं। द्विघात बहुपद का व्यापक रूप आप जानते ही हो क्या होता है भैया। दो घात बहुपद का व्यापक रूप होता है ए एक्स स्क्वायर। क्या होता है बेटा जी? A x square plus b x plus c, यही होता है ना, जिसको हम पी ब्रैकेट में एक्स के फॉर्म में लिखते हैं। यहां पर दो जीरोज होते हैं, अल्फा और बीटा। तो अगर मैं अल्फा प्लस बीटा पूछूंगा तो क्या कहोगे sir? Minus b upon a. Alpha into beta पूछूंगा तो सर सी अपान ए होता है। तो ये दो चीज आपको पता होना चाहिए, अगर ये पता है तो इससे एग्जाम में क्वेश्चंस बनते ही बनते हैं। अब देखो आपके सामने एक क्वेश्चन है इसी से रिलेटेड, जिसमें कह रहा है यदि बहुपद एफ एक्स बराबर एक्स स्क्वायर माइनस पांच एक्स प्लस के के शून्य अल्फा और बीटा है इस प्रकार है कि अल्फा माइनस बीटा बराबर एक, तो के का मान ज्ञात करना है। तो सबसे पहले जब इसको हम हल करते हैं बेटा जी, तो हल में जो हमारे पास दिया है पी एक्स या एफ एक्स उसी को बोलते हैं, एक्स स्क्वायर माइनस पांच एक्स प्लस के लिख देंगे। अल्फा प्लस बीटा पता है तो यहाँ से आप एल, अल्फा माइनस बीटा पता है तो अल्फा प्लस बीटा निकाल लो। क्या होता है? माइनस का बी अपान ए। तो जब निकालोगे भैया तो अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस बी कितना है? माइनस पांच, तो माइनस माइनस प्लस का पांच और अपान में ए कितना है, इसके साथ कुछ नहीं मतलब एक है। तो यानी आपने alpha plus beta equal to कितना निकाल लिया? पांच निकाल लिया। अल्फा प्लस बीटा पता है और अल्फा इंटू माइनस बीटा कितना दिया है? अल्फा माइनस बीटा आपको देखो दिया है एक, राइट। अब हम क्या करेंगे, दोनों को जोड़ देते हैं, जोड़ने पर ये कट जाएगा, यहां से हो जाएगा टू अल्फा बराबर पांच एक छह, अल्फा बराबर दो तीन छह, अल्फा बराबर तीन आ जाएगा। जब आपने अल्फा का मान निकाल लिया तो हम क्या करेंगे, वापस से इसकी वैल्यू इसमें रख देते हैं। तो जब रखोगे तो अल्फा की जगह पे तीन, तो तीन और प्लस का बी इक्वल टू कितना हो जाएगा, मतलब बीटा इक्वल टू पांच, तो बीटा इक्वल टू कितना आएगा, पांच और तीन उधर जाएगा माइनस होगा तो दो आ जाएगा। देख रहा हो आपने अल्फा और बीटा निकाल लिया, आपको चाहिए किसकी वैल्यू, के की। तो के की वैल्यू निकालना है तो कहीं ना कहीं हमें क्या लगाना पड़ेगा, अल्फा इंटू बीटा, जो कि होता है C upon A. Alpha into beta, alpha आपके पास बेटा तीन है, इंटू बीटा आपके पास दो है, जो कि सी बराबर मतलब के है, और अपान में ए कितना है, कुछ नहीं मतलब वन है। तो तीन दुनाई छह बराबर के। कहने का मतलब के की वैल्यू बेटा जी आपने कितना निकाल लिया, छह आ गया इस प्रश्न का उत्तर। देखा, तो इस तरह से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस बनेंगे ही बनेंगे। तो क्वेश्चन को भैया ध्यान से देख लीजिएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जाने से पहले आपके सामने टॉपिक आता है नेक्स्ट, जिसका नाम है बीजगणितीय विधि। बीजगणितीय विधि में आपने दो विधियां पढ़ी हैं, कौन सी? पहली विधि आपने पढ़ा है प्रतिस्थापन विधि। कौन सी? प्रतिस्थापन विधि पढ़ा है ना, प्रतिस्थापन विधि।
और दूसरी बेटा जी क्या पढ़े हो, दूसरी विधि कौन बताएगा? तो दूसरी विधि सर आपने पढ़ाया है हमको, कौन सी दूसरी विधि को मैंने पढ़ाया था, कौन सी? विलोपन विधि। कौन सी? विलोपन विधि, राइट। यही दो विधियां आती है ना इसमें, विलोपन विधि। कुछ लोग कहेंगे सर ग्राफी विधि होती है, तो बता ग्राफी विधि अलग से होती है। तो इससे भी क्वेश्चंस बनते हैं। तो आइए इससे भी रिलेटेड एक क्वेश्चन को देख ही लिया जाए। क्वेश्चन देख सकते हो क्या कह रहा है, ध्यान से देखना बाबू, क्योंकि एग्जाम में इससे क्वेश्चन आते ही आते हैं। देखो हल करते हैं जब, तो हल कह रहा है भैया आपके सामने कि दो अंकों की संख्या का योग दिया है नौ है। तो जब भी संख्या ज्ञात करने के लिए कहता है तो हम हमेशा मानते हैं कि माना इकाई का अंक, क्या मान लेंगे, माना इकाई का अंक कितना है, इकाई का अंक मान लो आप एक्स है, राइट। तो बताओ दहाई का अंक कितना होगा बेटा जी, दहाई का अंक, दहाई का अंक हो जाएगा वाई। अतः संख्या क्या बनने वाली है, अतः आपकी संख्या क्या बनेगी बेटा जी, अतः संख्या ऐसे लिखोगे आप एग्जाम में भी, अतः संख्या बराबर आपको पता है दस गुणे दहाई का अंक मतलब वाई और प्लस इकाई का अंक मतलब एक्स। ये अब संख्या को पलटने की बात कर रहा है इसलिए यहीं पे निकाल लेंगे। अतः संख्या को पलटने पर तथा अतः अंकों को पलटने पर, अंकों को पलटने पर, क्या करने पर, पलटने पर प्राप्त संख्या, प्राप्त संख्या क्या प्राप्त होगी, जब आपने अंक को पलट दिया तो यक्स यहां आ जाएगा, मतलब दस यक्स और वाई यहां चला जाएगा, राइट। अब आते हैं प्रश्नानुसार। अब यहां पर आप देखोगे तो प्रथम शर्त के अनुसार क्या बोला है बेटा जी, प्रथम शर्तानुसार, प्रथम शर्तानुसार उसने ये कह डाला है बेटा जी कि संख्या के अंकों का योग नौ है, मतलब पहली संख्या एक्स थी, दूसरी संख्या वाई, तो एक्स प्लस वाई बराबर नौ। कोई दिक्कत? नो दिक्कत। अगर आप यहां से एक्स बराबर निकालना भी चाहते हो तो इसको उधर ले जाओगे तो नौ minus y, equation number first, right. अब आते हैं द्वितीय शर्तानुसार। भैया उसने द्वितीय शर्तानुसार जो बोला है उसको भी वैसे ही कर लो। द्वितीय शर्तानुसार देखो क्या कह रहा है, द्वितीय शर्तानुसार की अगर हम बात करते हैं बेटा जी तो कह रहा है कि संख्या के अंकों का चार गुना, संख्या क्या थी, ये थी, यानी कि दस वाई और धन का यक्स, इसका चार गुना ये लो, किसके बराबर है, संख्या के अंकों को पलटने पर बनी संख्या, संख्या के अंकों को पलट दिए तो बनी क्या संख्या, ये बनी है, यानी दस यक्स धन वाई, उसके कितने गुने के बराबर है भैया, सात गुना के बराबर है, ये लो सात गुना, राइट। इसके आगे का प्रोसेस मैं इधर कर देता हूं, कोई दिक्कत है क्या? चलो तो देखो चार को गुणा करा दो तो चार धाम में चालीस वाई हो जाएगा और प्लस इसके साथ होगा तो चार यक्स हो जाएगा, इक्वल टू इसका करेंगे तो दस सत्ते सत्तर होता है तो सत्तर एक्स और प्लस सात वाई हो जाएगा, कितना हो जाएगा, सात वाई। क्लियर? देखो वाई वाला ये है और ये सात है, जब ये इधर आएगा तो चालीस वाई से सात वाई चला जाएगा तो कितना बचेगा आपका, तैंतीस वाई बचेगा, राइट। और ये इधर जाएगा तो इसमें से जब घटेगा तो छाछठ एक्स बचेंगे। कोई दिक्कत? नो दिक्कत सर। तैतीस से काट दो, तैतीस दुनाई छाछठ, यानी आपने y बराबर निकाल लिया टू एक्स। कोई दिक्कत? अब यहां पर आप देखोगे तो x की वैल्यू कितनी थी, नौ माइनस वाई, तो मैं इसमें रख देता हूं, तो y बराबर टू इंटू एक्स की जगह पे मैं यहां से वैल्यू रखूंगा नौ माइनस वाई, तो हमने नौ माइनस वाई रख दिया। कोई दिक्कत? तो y बराबर हो जाएगा दो नवा अठारह होता है, दो नवा अठारह माइनस का दो वाई।
दो वाई इधर आएगा इसमें जुड़ जाएगा तो तीन वाई हो जाएगा बराबर अठारह, तो वाई बराबर निकालोगे तीन छंग अठारह, वाई की वैल्यू छह आ गई, राइट। अब समीकरण किसमें हम एक में ही y की वैल्यू छह रख देते हैं, तो देखो मैं इंप्लाइज दैट लगा रहा हूं, y की वैल्यू छह रखो, यानी x बराबर आपका था नौ माइनस वाई, तो y की वैल्यू छह घटा दोगे तो x बराबर आपके पास आ जाएगा तीन। तो ना उसने x पूछा है ना y, अतः संख्या बताना है, अतः संख्या बराबर क्या हो जाएगा बेटा जी, तो सब संख्या पूछा है तो आपको पता है कि संख्या हमेशा पुरानी वाली संख्या बताती है, दस वाई धन एक्स, क्या है दस वाई धन एक्स, तो देखो दस इंटू वाई कितना है, वाई देखोगे तो छह है और प्लस एक्स कितना है तीन, ये लो, तो दस छक्का साठ, साठ तीन तिरसठ, उत्तर हो जाएगा। है ना आसान चीजें बेटा जी, बहुत आसान है, बस आपको ध्यान से समझना है। ओके, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर जाने से पहले आपके सामने टॉपिक है द्विघात सूत्र। द्विघाती सूत्र आपको मैंने पढ़ाया था, जिसे हम श्रीधराचार्य सूत्र भी बोलते थे, जो कि होता था x बराबर माइनस का b plus minus under root b square minus का फोर ए सी और अपान में होता था ना। ये चीज आपको पता होना चाहिए। अगर ये पता है तो आप इससे इस क्वेश्चन कर सकते हैं। जो आपके पास दिया, जब इसको आप कंपेयर कर दोगे किससे, a x square plus b x plus c से, तो बताओ ए बराबर कितना मिलेगा तीन, बी बराबर कितना मिलेगा माइनस पांच और सी बराबर मिलेगा आपका दो। तो यहाँ पर एक्स की वैल्यू निकालना है, तो एक्स बराबर आप जानते हो कि माइनस का b plus minus under root b square minus four a c, यहाँ पर लिखेंगे अपान में टू ए। यहाँ पे आपको बेटा जी लिखना भी पड़ेगा कि हमने यहाँ पर लगाया कौन सा, द्विघाती सूत्र से। क्या लिखेंगे, द्विघाती सूत्र से। ओके बेटा जी, ओके। तो x बराबर जब निकालोगे तो माइनस बी कितना है, तो माइनस का पांच, तो माइनस माइनस प्लस पांच हो जाएगा, plus minus under root b square मतलब माइनस पांच का होल स्क्वायर और माइनस फोर इंटू ए, ए देखोगे तो आपके पास तीन है इंटू सी दो है और अपान में टू ए, तो टू इंटू ए कितना है तीन है, राइट। तो एक्स बराबर जब निकालोगे तो माइनस का प्लस का पांच है, प्लस पांच प्लस माइनस अंडर रूट पांच पचा पच्चीस होता है और माइनस चार तीन बारह, बारह दुनाई चौबीस और अपान में बेटा जी आपका तीन दुनाई छः, एक्स बराबर आ जाएगा पांच और प्लस माइनस, जब इसको सॉल्व करोगे तो प्लस माइनस एक ही आएगा क्योंकि पच्चीस से चौबीस घटाएंगे तो एक आता है और एक का स्क्वायर रूट एक आएगा और अपान में छह, राइट। अब हम क्या करते हैं इसके आगे, x बराबर जब हम निकालेंगे x बराबर, तो ये पांच हम एक बार प्लस का एक बटे छह लेंगे और दूसरी बार हम x बराबर पांच माइनस का एक बटे छह लेंगे। तो जब सॉल्व करोगे x बराबर पांच और एक छह, छह बटे छह आएगा। यहाँ पे x बराबर पांच में से एक गया तो चार आएगा, चार बटे छह, दो दूनी चार, दो तिहाई छह, x बराबर आ गया आपके पास दो बटे तीन और यहाँ पे छह से छह कटेगा, x बराबर आपके पास एक आ जाएगा। क्लियर है बेटा जी, क्लियर है क्या किसी कोई दिक्कत? यहां से आपने x की दो वैल्यू निकाल लिया है ना आसान। जबरदस्ती में बालक घबराता रहता है कि सर मेरे को समझ में नहीं आया कैसे करेंगे, बताओ इतना आसान आसान क्वेश्चन होते हैं। आइए अब आगे क्वेश्चन में बढ़ते हैं। पहले आपके सामने देख सकते हो कि अगर हमसे हमसे जुड़ना चाहते हो, आप, आप चाहते हो कि इस Vidyakul को, अपने इस परिवार को आगे बढ़ाएं, तो आओ मिलकर UP Board को आगे बढ़ाएं, गांव-गांव और घर-घर शिक्षा को, शिक्षा का दीप जलाएं।
आओ मिलकर UP Board को आगे बढ़ाएं, गांव-गांव घर-घर शिक्षा का दीप जलाएं। तो अगर आप चाहते हो जलाना तो उसके लिए आपको थोड़ा सा काम करना पड़ेगा। आपको कमेंट बॉक्स में या हर जगह आपको हैशटैग टॉपर यूपी जिस भी हो, 70 से हो तो 70 से लिखकर ऐसे कैपिटल लेटर में हर घर विद्या, हर घर Vidyakul आपको इस तरह से कैपिटल लेटर में लिख करके आपको सभी जगह जहां पर भी आप जाते हो वहां वहां आप कमेंट करके इस चीज को मतलब कमेंट कीजिए, हर जगह फैला दो इस चीज को कि UP Board से अच्छा कोई बोर्ड नहीं, हम UP Board से हैं, UP Board को पढ़ाते हैं और आप भी UP Board से जहां से भी हो ये चीज लिखो कि हैश हैशटैग टॉपर यूपी 70 से हो तो 70 से, ऐसे करते हैं। बाकी इसके अलावा आप हमसे जुड़ सकते हो, कहां पे आप हमारे इंस्टाग्राम पे जुड़ सकते हो, सभी टीचर्स आपको मिलेंगे। सबसे पहले आपके मुकेश सर मिलेंगे, आप हैशटैग मुकेश सर Vidyakul. इसके अलावा बाद राज सर से जुड़ना चाहते हो तो हैशटैग राज सर Vidyakul, और नितेश सर से यानी हमसे मिलना चाहते हो तो हैशटैग नितेश सर Vidyakul. आप ऐसे इंस्टाग्राम पे सर्च कर सकते हैं। पूजा मैम Vidyakul, और इसी तरह से अनुपमा मैम Vidyakul, प्रिया मैम Vidyakul. आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और आप हमसे इंस्टाग्राम पे भी जुड़ सकते हैं बेहतरीन तरीके से। और ये चीज आपको हर वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिखना है। और मैंने लास्ट टाइम बताया था कि अगर आपको UP Board में बेस्ट करना है, टॉप करना है 2024 में, तो आप कमेंट अभी करो कि 2024 का मेरा सबसे अच्छा एग्जाम होगा। ये आपको हर वीडियो के अंदर कमेंट करना है। तो चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, अगला देखते हैं तो आप दूरी सूत्र, दूरी सूत्र से भी आप लोग बड़ा घबरा जाते हो। दूरी सूत्र का फार्मूला आपको मैंने बताया था, डिस्टेंस फार्मूला जो कि होता था x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, राइट। तो इस फार्मूले से हम क्वेश्चन को कैसे हैंडल करते हैं, आइए क्वेश्चन देख लेते हैं। तो क्वेश्चन कह रहा है कि यदि बिंदुओं तीन कामा छह और के कामा पांच से बिंदु जीरो कामा दो की दूरियां बराबर है तो के का मान ज्ञात करो। तो भैया यहां पर आपके सामने दो दिए हुए हैं बिंदु, पहला बिंदु है तीन कामा छह और एक बिंदु दिया है जीरो कामा टू, और ये के माइनस पांच एक पॉइंट दिया है, नहीं समझे? तो ये जो ये वाला बिंदु है, ये बिंदु इससे तीन कामा छह और के कामा पांच, ये दोनों से ये बिंदु की दूरी बराबर है, यानी इसके बीच की दूरी और इसके बीच की दूरी बराबर है, राइट। तो हम एक काम कर लेना, इसको हम एक्स वन और वाई वन, इसको एक्स टू और वाई टू मान लेते हैं। मान लो ये आपका ए है, ये आपका बी है, इसको पी मान लो। कहने का मतलब ये हुआ कि भैया कि एपी की वैल्यू आपके इधर पीबी की इक्वल हो जाएगी, राइट। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे फार्मूला लगाएंगे, वही वाला पुराना वाला। क्या होता है formula, under root, under root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर इक्वल टू, इधर भी लगाएंगे x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, ठीक है ना। इसको काट दीजिए, इधर के लिए आप x two minus x one लगाओगे यानी जीरो माइनस तीन का होल स्क्वायर लगा देना, प्लस वाई टू इधर से देखोगे तो दो है और माइनस वाई वन छह का होल स्क्वायर लगा देना, राइट। इधर के लिए आप एक्स टू इसको रहना दो, इसको एक्स वन वाई वन मान लो, कोई दिक्कत ना। तो कितना हो जाएगा एक्स टू मतलब जीरो माइनस के, तो जीरो माइनस के का होल स्क्वायर प्लस दो माइनस पांच का होल स्क्वायर, ठीक है ना। हमने स्क्वायर तो हटा दिया था, तो हटा दो, इसका स्क्वायर होगा नौ, प्लस दो में से चार घटा दो, छह घटाओगे चार आएगा, चार के स्क्वायर सोलह, इक्वल टू यहाँ पर के का स्क्वायर के स्क्वायर होता है, प्लस इसको घटाओगे तीन बचेगा, तीन के स्क्वायर नौ, नौ से नौ खत्म, के स्क्वायर बराबर सोलह, तो के बराबर जब निकालोगे तो प्लस माइनस चार दोनों हो सकता है, यानी के की वैल्यू प्लस माइनस चार दोनों हो जाएगी। कोई दिक्कत है क्या, समझ में आया क्या? तो यहाँ से हमने के की वैल्यू निकाल लिया, इजी है ना। आइए नेक्स्ट टॉपिक में बढ़ते हैं बेहतरीन तरीके से। तो फार्मूला याद कर लो, त्रिज्यखंड में बड़ा दिक्कत होती है। त्रिज्यखंड आपको पता है कि यहाँ पर इसका क्या होता था, वृत्त का केंद्र, इसको मिला दो यहाँ पे, इसको मिला दो यहाँ पर, ये आर है, ये आर है, तो इसके द्वारा ये पार्ट बनता है भैया, इसको हम बोलते थे वृत्तखंड का क्षेत्रफल। अगर ये थीटा है तो, तो इसका क्षेत्रफल क्या होता है, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। तो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल का फार्मूला होता है theta upon three sixty into pi r square, right. और अगर इसमें हम लंबाई की बात कर लेते हैं, चाप की लंबाई, तो चाप की लंबाई का भी एक छोटा सा फार्मूला होता है बेटा जी, जो कि होता है theta upon three sixty into two pi r, right. तो आइए देख लेते हैं इससे भी रिलेटेड बेहतरीन तरीके से एक क्वेश्चन, जो कि आपका लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, हल। हल में देखिए कह रहा है कि चाप की लंबाई और आपको क्षेत्रफल बताना है। तो आपको क्या करना है, ये आपके सामने वृत्त है, ये वृत्त का आपका क्या हो गया, केंद्र हो गया, जिसको ये आपको दिया है केंद्र साठ डिग्री और त्रिज्या इक्कीस और इक्कीस दिया है, राइट। तो यहां से अगर हम इसका क्षेत्रफल निकालना चाहते हैं, क्षेत्रफल, तो theta upon three sixty into pi r square, theta आपको दिया है साठ बटे तीन सौ साठ कर दीजिए, इंटू पाई की वैल्यू रख दो बाईस बटे सात इंटू आर इक्कीस इंटू इक्कीस, ठीक है। देखो जीरो जीरो छह से काटोगे छह छह छत्तीस होता है, सात त्रिक इक्कीस होता है, तीन दुनाई छह होता है, दो एक कम दो, दो एक कम दो, और ये ग्यारह और इसका मल्टी ग्यारह एक कम ग्यारह होता है, एक हासिल ग्यारह दुनाई बाईस और एक तेईस, दो सौ इकतीस आ जाएगा आपका। सेंटीमीटर में दिया है ना तो सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा, ये आपका इसका उत्तर हो जाएगा। भैया इसके अलावा जो बच रहा है ना चाप की लंबाई, तो चाप की लंबाई का फार्मूला होता है, चाप की लंबाई का फार्मूला क्या होता है बताओ जल्दी से भैया कमेंट बॉक्स में। वो होता है sir theta upon three sixty into two pi r, right, यही होता है ना। अब इसको आपको सारा चीज दिया है रख करके, इसका आंसर भैया आपको कमेंट बॉक्स में आपको अभी भेजना है, राइट, कहीं जाना नहीं, सॉल्व करके इसका आंसर कमेंट बॉक्स में भेज दीजिएगा, ओके। बाकी हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट फाइव Important Topics को लेकर और उससे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को लेकर। बट आप लोग वीडियो को जाते जाते क्या करोगे, लाइक करके जाओगे, चैनल को अब भी सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इस तरह के फैक्ट सिर्फ और सिर्फ हमारे ही चैनल पर मिलते हैं। बाकी मिलेंगे आपसे फिर नई क्लास में, ठीक है ना। बस जाते जाते एक चीज और देख लीजिए, ये हमारा टाइम टेबल है जो कि आपको देख सकते हो कि लाइव क्लासेस चलती हैं, मैथ्स की लाइव क्लास यूट्यूब पे कब चलती हैं और साइंस की कब चलती हैं, सारा कुछ यहाँ पर आप देख लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। बाकी क्लास कैसे लेगी कमेंट करके बता दीजिएगा। बाकी मिलेंगे आपसे नई क्लास में नए अंदाज में नई एनर्जी के साथ। तब तक के लिए सभी को लव you and जय हिंद।